आज हम बनाएंगे गर्मियों की एक बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक जो कि है आम पन्ना। आज हम इसका एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन बना के भी तैयार करेंगे जिसको आप स्टोर कर सकते हैं और जब भी आपका आम पन्ना पीने का मन करे एक गिलास ठंडे पानी में दो चम्मच इसको घोलिए और आम पन्ना एकदम रेडी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज की इस मज़ेदार सी ड्रिंक को। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के कच्चे आम लिए हैं, इनको अच्छे से वॉश कर लिया है और इनके जो जो एंड पार्ट है ना इसका, इसको हम निकाल देते हैं। और अब हमें इसको ना बॉईल करना है, तो मैं यहाँ पे इनको डायरेक्ट प्रेशर कुकर में डाल के आधा ग्लास पानी डाल के इसको बॉईल कर लेते हैं चार से पाँच सीटी लगा के। आप चाहें तो इनको छिलका निकाल के छोटे-छोटे पीसेस में कट करके भी इनको बॉईल कर सकते हैं, बट ये मेथड भी काफ़ी इजी है। तो मैंने इनको अच्छे से यहाँ पे चार से पाँच विसल आने तक को बॉईल कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए कैरी हमारी अच्छे से बॉईल हो चुकी है, निकाल लेंगे अब हम इनको और अब हम इनको थोड़ा सा ठंडा हो जाने देते हैं। उसके बाद हम इनका सारा पल्प निकाल के अलग करेंगे। तो आप एक बार इस ड्रिंक को इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड डिलीशियस बनती है ये। तो ये कैरी हमारी अच्छे से ठंडी हो चुकी है और अब हम इनका सारा पल्प निकालेंगे। तो पहले हम इनका छिलका रिमूव कर लेते हैं, उसके बाद हम इनका पल्प निकाल लेंगे। तो आप चाहें तो इनको हाथ से भी ऐसे मैश करके इनका पल्प निकाल सकते हैं या फिर इस तरह से आप नाइफ़ से भी इनका पल्प इस तरह से अलग कर सकते हैं। तो बहुत ही ईज़िली ये सारा पल्प इस तरह से निकल निकल जाता है। और छिलके में भी जो थोड़ा बहुत पल्प होगा ना, उसको भी हम चाकू से इस तरह से स्क्रेप करके अच्छे से निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही ईजी मेथड है आम पन्ना बनाने का। तो हम छिलके से भी सारा पल्प अलग कर लेते हैं, हमें बिल्कुल भी इसको वेस्ट नहीं करना है। तो मैंने यहाँ पे सारा पल्प निकाल लिया है और अब हमें ना इसको ग्राइंड करना है। तो मैंने यहाँ पे ना इसको एक मेज़रिंग कप में डाला है। तो ये एक टोटल एक कप हमारा पल्प निकल के तैयार हुआ है। इससे ना हमें शुगर का अंदाज़ा हो जाएगा कि हमें इसमें कितनी शुगर मिलानी है। तो मैं यहाँ पे एक मिक्सर जार में सारा पल्प ट्रांसफ़र कर देती हूँ और यहाँ पे हम handful of fresh mint add करेंगे इसमें। तो मिंट ज़रूर से ऐड करिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। एक चम्मच मैंने यहाँ पे भुना जीरा पाउडर ऐड कर दिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे काला नमक ऐड किया है और आधा छोटा चम्मच ही मैंने यहाँ पे सफ़ेद नमक ऐड किया है। तो बस और हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे और इसका एक हम अच्छा सा स्मूथ सा फाइन सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए एकदम फाइन सा पेस्ट बन के तैयार है। तो अब हमें इसको छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एकदम फाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, इसमें हम दो कप शुगर ऐड करेंगे। तो जिस कप से हमने आम का पल्प मेज़रमेंट किया था ना, उसी कप से हम दो कप शुगर ऐड करेंगे तो ये इनफ मीठा हो जाएगा। और एक कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमें शुगर को ना अच्छे से मेल्ट करना है।
तो यहाँ पे देखिए आप शुगर हमारी धीरे धीरे मेल्ट होने लगी है। तो शुगर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग भी एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आम बहुत ज़्यादा खट्टे हैं तो आप थोड़ा सा शुगर और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे देखिए शुगर हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अब हमारा जो कैरी वाला जो पल्प हमने तैयार किया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे सारा। तो यहाँ पे मैंने सारा पल्प इसमें ऐड कर दिया है शुगर सिरप में। और अब हमें इसको कुक करना है। तो यहाँ पे हम इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी गुलठी ना रहे और इसको अच्छे से हम यहाँ पे चलाते हुए मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसको विस्कर से भी मिक्स कर सकते हैं। हम इसको यहाँ पे इस तरह से कंटिन्यूस चलाते जाएंगे ना तो ये अच्छे से एकदम मिक्स हो जाएगा चाशनी के साथ। तो यहाँ पे देखिए ये पल्प हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम टू लो रखेंगे और यहाँ पे अब हमें ना इसको कुक करना है। तो यहाँ पे हम ना इसको कितना कुक करेंगे ये हमें कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे हम इसको कुक करते जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये जो मिक्सचर है हमारा ये थोड़ा सा थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा मैं यहाँ पे ग्रीन फूड कलर ऐड कर रही हूँ, इसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर लाने के लिए। ये टोटली ऑप्शनल है, आपके पास है तो आप ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने इसमें एक अच्छा सा कलर लाने के लिए इसमें ग्रीन कलर ऐड किया है। इसको हम कंटिन्यूस इस तरह से चलाते जाएंगे। तो ये देखिए ये अब काफ़ी थिक हो चुका है। तो हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको आ, उंगली के बीच में इस तरह से हम लोग इसको चेक करेंगे। इसमें ना हल्की सी एक तार वाली चाशनी जैसे बनती है ना, हमें बस इसको इतना ही कुक करना है। तो ये देखिए हम इसको जब दोनों उंगलियों के बीच में इस तरह से करेंगे ना तो हल्का सा एक तार बन रहा है ना, तो बस हमें इसको इतना ही कुक करना है और ज़्यादा हमें इसको कुक नहीं करना है। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा हो जाने देंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद ना ये थोड़ा सा भी गाढ़ा और हो जाएगा। तो ये हमारा सॉल्यूशन एकदम बनके तैयार है। आप इसको एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं रेफ्रिजरेटर में। तो ये पल्प हमारा सारा ठंडा हो गया है। तो अब हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे एक जार में। जिस जार में हमें इसको ट्रांसफ़र करना है ना, हम रखने वाले हैं ना, उसमें एकदम भी पानी नहीं होना चाहिए, कम्प्लीटली सूखा होना चाहिए वो। तो मैंने यहाँ पे इसको एक जार में अच्छे से ट्रांसफ़र कर लिया है सारा पल्प हमारा। और अब हम इसको स्टोर कर सकते हैं आराम से, ये वन मंथ तक चलेगा। जब भी आपका आम पन्ना पीने का मन करे या जब भी आप बाहर गर्मी धूप से आए ना, तो आप इसको एक गिलास ठंडे पानी में दो चम्मच इस सॉल्यूशन को घोलिए और आम पन्ना एकदम रेडी है। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो अब हम इसको ना थोड़ा सा प्रेजेंटेबल वे में सर्व करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट में थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड किया है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। और यहाँ पे हम एक ग्लास में ना इसके एजेस में थोड़ा सा लेमन जूस लगाएंगे। और हमने जो शुगर सॉल्ट और चिली वाला मिक्सचर तैयार किया है ना, इस ग्लास के एजेस को ना हम इस तरह से इसमें रोल करेंगे तो इसके एजेस में इस तरह से लग जाएगा। तो ये देखने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव और सुंदर दिखता है।
तो ये ग्लास हमारे रेडी हैं aam panna सर्व करने के लिए। तो हम यहाँ पे ग्लास में थोड़े से आइस क्यूब्स ऐड करेंगे और यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच हमने अपना जो सॉल्यूशन बना के तैयार किया है वो हम ऐड कर देते हैं इसमें। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग इस सॉल्यूशन को ना ऐड कर सकते हैं, दो या तीन चम्मच, क्योंकि मैंने छोटे साइज़ के ग्लास लिए हैं तो मैंने दो चम्मच ऐड किया है, तो इतना इनफ है एक छोटे ग्लास के लिए। तो मैंने प्रत्येक ग्लास में दो दो चम्मच ऐड कर दिया है। ऊपर से हम इसमें एकदम ठंडा ठंडा पानी ऐड करेंगे और इसको हम मिक्स करेंगे एक बार अच्छे से। तो यहाँ में हम यहाँ पे ना हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि हमने जो सॉल्यूशन बना के तैयार किया है ना वो थोड़ा सा गाढ़ा है। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये aam panna हमारा एकदम बन के रेडी है। तो जब भी घर में गेस्ट आए या आप बाहर से आए या आपका aam panna पीने का मन करे तो आप फटाफट से इसको एक गिलास पानी में दो चम्मच घोलिए और aam panna एकदम बन के रेडी है। थोड़ा सा हम यहाँ पे इसको मिंट लीफ से गार्निश कर देते हैं। तो ये हमारी एकदम डिलीशियस वाली रिफ़्रेशिंग aam panna की ड्रिंक बन के तैयार है। तो गर्मियों में आम बहुत ही सस्ते मिलते हैं, तो इस तरह से हमें यहाँ पे इनका कॉन्सेंट्रेट सॉल्यूशन बना के रख लेना चाहिए। जब भी मन करे aam panna पीने का तो फटाफट से आप इसको रेडी कर सकते हैं। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।